प्रश्टाचार को खत्म करना होगा प्रश्टाचार्यों को खदेडना होगा और लगाम लगानी होगी ऐसी हर गतिविधी पर जो किसी ना किसी तरह से करप्शन के रास्ते पर जाकर रुखती है यूँ तो कई राज्यों के मुखिमंत्री इस दिशा में कदम उठा रही है लेकिन उत्राखन के सीएम पुशकर सिंग धामी इनमें दो कदम आगे बढ़ते हुए नजर आते हैं उत्राखन के सीएम पुशकर सिंग धामी के आदेश पर अधिकारियों ने ऐसे ऐसे अभ्यान चलाए हुए हैं जो भरस्टा चार और भरस्टा चारियों पर चोट कर रही है अभी कुश वक्त पहले की तो बात है जब सीएम ने आम जनता के लिए 1064 वेब आप लॉंच किया ताकि करप्शन करने वालों के खिलाफ सक्त कारवाई की जा सके सीएम ने इसकी जानकारी खुद देते हुए बताय था भरस्टा चार मुक्त उत्राखन की संकल्पना को साकार करने में 1064 हेलप लाइन एवं एप महत्पून भूमिका निभा रहा है इसके माध्यम से भरस्टा चार से संबंदित शिकायत करने पर तुरित एवं सक्त कारवाई की जा रही है एवं शिकायत करता की पहचान भी गुप्त रखी जा रही है हमारी सरकार उत्राखन को भरस्टा चार मुक्त बनाने के लिए द्रिड संकल्पित है इसी के साथ विजिलेंस में 103 नए पदों को तयार किया गया ताकि प्रभावी तोर पर व्यवस्था को और महतर बनाये जा सके धामी सरकार ने अब तक राज्य में कौन-कौन से कदम उठाए है प्रदेश में भरस्था-चार को रोकने के लिए जो फायदिमन साबित हो रही है जरा जान लीजिए भरस्था-चार रोकने के लिए उठाए गई कदम धामी सरकार ने 177 के तैट भरस्था-चार का विरोध करे राश्टर के प्रती समर्पित रहे अभियान चलाया विजिलेंस विभाग में 103 नए पत्र जित किये गए टोल फ्री नंबर 1064 की शुरुवात की बरस्टा चार मुक्त अभियान लगातार चलाए जाने के निर्देश दिये विजिलेंस विभाग को निर्देश दिये कि महिने में दो बार रिपोर्ट सौपी जाए जो भी कदब धामी सरकार से बन पड़ रही है वो कर रही है ताकि भरस्टा चार मुक्त उत्राखन बनाये जाए और दूसरे राज्यों के लिए मिसाल पेश की जाए आपको सीम धामी के काम करने का ये तरीका कैसा लगा? कमेंट करके अपनी राए हमें जरूर दे करेंडर भर के देंगे मुझे खुशी है वह वाइदा हमने पूरा किया और वह यह उद्ना हमारी को वड़ार 22 से लागू होकर चलती है इन वैसी हले के उद्ना होता है अज प्रदेश में हैंपीनेस इंडेक्स को बढ़ाने का काम हुआ है वायो वैनों भाजपा की चरका उप्रापंड के अंदर देश का सर्वो से स्ट्राप्जे बनाने के लिए आगल स्ट्राप्जे बनाने के लिए लगाता काम कर रही है